सर्दी का मौसम है, mashroom भी मार्केट में आसानी से मिल जाता है, तो सर्दी में एक बार तो matar mashroom बनाना बनता है। तो चलिए बनाते हैं matar mashroom. Matar mashroom बनाने के लिए मैंने लिया अढ़ाई सौ ग्राम mashroom और आधा किलो मटर, जिसको मैंने छील लिया है। ग्रेवी बनाने के लिए हम लेंगे दो प्याज, दस से बारह लहसुन की कलियां, चार मीडियम साइज़ के टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ची। सारी सब्जियों को रफली चॉप कर लेंगे। mashroom को भी साफ़ कर लेते हैं। इसके लिए mashroom को एक बर्तन में डालेंगे और गर्म पानी डालेंगे और हाथ से रगड़ रगड़ कर mashroom को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और दो से तीन पानी से धो लेंगे। हमारे mashroom भी साफ़ हो गए हैं। अब mashroom को काट लेते हैं। इसका नीचे का पार्ट काट के अलग कर देंगे। फिर mashroom को बीच में से कट लगा देंगे और एक बार फिर बीच में से कट लगा देंगे और चार टुकड़ों में काट लेंगे। और आप चाहें तो इसके स्लाइस भी काट सकते हैं। उसके लिए भी बीच में से कट लगा देंगे और पतले पतले स्लाइस काट लेंगे। जैसे आपकी मर्जी, आप वैसे काट सकते हैं। मैंने सारे mashroom काट लिया है। अब एक कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रखेंगे। उसमें टू टेबल स्पून mustard oil डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज को गुलाबी होने तक भून लेंगे। अब इसमें कटी हुई मिर्ची, कटे हुए अदरक और कटे हुए लहसुन डाल देंगे और एक मिनट के लिए भून लेंगे। और फिर कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर डाला है तो नमक भी डालना बनता है, तो इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर पाँच मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, या फिर तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर गल ना जाए। आप देख सकते हैं हमारे टमाटर गल गए हैं। बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे। फिर प्याज टमाटर को मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे।
अब वापस से कढ़ाई गैस पे गर्म होने के लिए रखेंगे। उसमें एक टेबल स्पून के करीब mustard oil डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, एक तेज़पत्ता डाल देंगे और प्याज टमाटर के पेस्ट को उसमें डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सर ग्राइंडर को भी थोड़ा सा धोकर मसाले का पानी उसमें डाल देंगे। एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और वन फोर्थ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और मसाले को एक बार मिक्स कर लेंगे। प्याज टमाटर के पेस्ट को तब तक पकाएंगे जब तक कि इससे तेल सेपरेट ना हो जाए। मतलब कि हमें मसाले की अच्छे से भुनाई करनी है। आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग होने लगा है। अब इसमें एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। मसाले को एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मटर डाल देंगे। यदि आप फ्रोज़न मटर का यूज़ कर रहे हैं तो उसको mashroom के साथ ही डालें। मैं यहाँ पे कच्चे मटर का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं मसाले के साथ मटर को थोड़ा सा पकाऊंगी। मटर को मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ढक कर पकने दें। मटर हमारे लगभग पक चुके हैं। अब इसमें mashroom डाल देंगे। mashroom को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक कर पकने देंगे। आप देखेंगे mashroom पानी छोड़ दिया है। हमें इसमें अभी पानी नहीं डालना है। हमें mashroom को तब तक पकाना है जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए। आप देख सकते हैं मसाले का पूरा पानी सूख गया है और मसाले से तेल अलग हो गया है। आप इसको इस तरीके से ड्राई सब्जी की तरह भी खा सकते हैं या फिर आप थोड़ी सी ग्रेवी बना सकते हैं। मैं आज ग्रेवी वाला बना रही हूँ, इसलिए मैंने एक कप पानी डाल दिया है। एक बार मिक्स कर लेंगे और ढककर लो मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे।
अब इसमें एक टेबल स्पून कसूरी मेथी हाथ पे क्रश करके डाल देंगे। साथ में एक छोटी चम्मच garam masala डाल देंगे। कसूरी मेथी और garam masala को सब्जी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढककर एक मिनट के लिए पकने देंगे ताकि कसूरी मेथी और garam masala का स्वाद सब्जी में आ जाए। बस हमारी सब्जी बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है। अब इसमें थोड़े से कटे हुए धनिया पत्ती डाल देंगे, दो स्लिट की हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तैयार है हमारी matar mashroomkisabji. अब इसको सर्व कर लेते हैं। आप इस सब्जी को चपाती, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सब्जी सबके साथ बहुत अच्छी जाती है। तो आप भी इस सब्जी को बनाएं और बताएं आपको कैसी लगी। Thank you.